चाप्टर फिव्टेटू हॉस्पिटर डॉक्टर ने कहना कुछ चेक करा और वार्षे से का आपको अपने बीवी का ध्यान अखना चाहिए आप कैसे हॉस्पिटर है आपकी बीवी प्रेगनेट है और वो 80 वीक है वो बेऊश होगी डॉक्टर की बात सुन वार्ष के आगे खुली लाल हो गई वो और वो डॉक्टर को एक चटके से अपनी दरब पलिट करका तो नवारा दिमाग खराब होगा ये प्रेगनेट कैसे हो सकती है डॉक्टर ने वार्षे से का आपके कहने का क्या मतलब है ये प्रेगनेट कैसे हो सकती है आप उसके हस्बेंड है और वापकी बीवी है और वो प्रेगनेट हो सकती है अब वो कुछ कहता वर्ष कुछ कहता उसे पहली कनक होश में आने लगी कनक नहीं होश में आती है सिर्फ एके नाम या अंकित वर्ष गुसे से फूटा फूटा जा रहा था उसके दिमाग में सिर्फ एक ही बात कौँच रही थी कि कनक कुप प्रेग्नेंट है कनक ते अपनी आखे खुली तो वर्ष कनक को गुसे से घो रहा था वर्ष को देख कनक बैठ पर उठकर बैठते होई खां मैं यहां कै कैसे आई वहलस्च ने कunder को देखो आपास में लेकर आया हूँ तो मैं कोई प्रॉब्ल्म है यह किसी चीज से डर रहा है करण वश को देख तैभी खां मैं क्यों डरूंगी मैंने क्या किया है तो मेरे रास्टे से हड़ जाओ इत्तक है कर वर्ष करना को घसी ते हुए अपसार ले जाने लेगा वर्ष का करना को इस तरह ले जाने से हॉस्पिटल में मौजूद सभी लोग उन दोनों को देखने लगे करकते वर्षा से खा फिरा हाँ छोड़िए आप उसे हड़ करें व इसको बर्दाश कर रहा हूं लेकिन अब नहीं अगर तुम सास भी लोगी तो मेरी मर्जी से तुम वर्ष ने एक जटके से करना को कार की पैक सीट पर डखा देकर खुद ट्राइबर सीट पर आकर कार फूल स्पीड में ड्राइब कर विल वहां से निकल दिया करना कार का ड वर्ष ने कार की स्पीड पढ़ाते हुएगा तुम्हें कंड्रोल करना चाहता हूं वर्ष रिंगार विला में जाकर समंदर वाली फार्म हाउस पर आगया था वर्ष एक जटके से कार रोगती हुए कार से उतर कर कार की पैक सीट के पास आकर डोर ओपन कर कर कनक को बाहर न वर्ष कनक को खूटे हुए गुस्से से मुशा तुम्हारे पीड में किसका बचा है वर्ष के सवार सुन कनक शौक हो गई कनक खुद को संबाल हुए जमीन से उटकर वर्ष को देखते हुए का क्या पे पी रग्या है आप उचे इतना घड़िया सवाल कैसे पूच चकते है वर्ष का गुस्सा उसके कन्रोल से बाहर जा रहा था वर्ष कनक के बिल्कुल खरीब आकर उसके दोनों शौलर को कसका पकरते हुए गा मैंने तो सिर्फ सवाल कहा है तुमने तो वो सब कहा है क्या डॉक्टर जूट जूट बोलेंगी उसे जूट बोल कर क्या मिने का तुम मुझे ये बताओ कि ये पच्चा किसका है वर्ष का एक एक ही सवाल पार पार सुनकर कनक दे वर्ष सिखा आपको मुझे पर यकीन नहीं है कनक दे बिसकुराते होए उसी टोन में वर्ष सिखा तो फिर मैं आपको नहीं पताने वाली जो करना है कर लीजे जिसे मुझे पर यकीन नहीं है उसे कुछ भी बताना मतलब खुट को बेवकूफ कहना होगा कनक का एटिट्यूद एक वश का मैं मेल एको हट हो गया वो कनक के शोड़र को पकड़ कर तीजी से डिवार से सटा कर बिर कनक के पिरकुल करीब आकर कनक से पहली कनक से खा पहली बात तुम मुझे इस तोर में बात मत करो दूसरी बात मुझे ये बताओ कि आखिर इन शी मैने में तुम किसके साथ सोकर आई हो तीशरी बात इस बच्चे को अपॉर्ट करना होगा किसी भी कीमत पर किसी नाचार्श बच्चे का बाप नहीं बनूगा मैं कनक का दल तो कर आता कि वो वश को सोड़ ठपड मारने का लेकिन उसके हाथ वश ने पकर लगे दे कनक मुमेंटिंग जैसा महसूस कर रही थी कनक वश को कुछ दूर करते होई का मुझे दूर आ ठी है मुझे मुमेंटिंग आ रही है वश ने कनक से का खुछ भी खेलो लेकिन मेरे सबालों का जवाब दिये मैं तुमें कहीं नहीं चाने दूँगा कनक को भी समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है कोहरे चाने से पहले तो वह पिल्कुल ठीक थी अचानक से उसके टबेट इस थरह खराब हो जाना उसे बहुत अचीब लग रहा था उसे बहुत पेशनी महसूस हो थी आज से पहले उसके साथ कभी ऐसा हो नहीं हुआ था लेकिन आज पहली बार उसे बहुत अजीम महसूस हो रहा था कनक वर्ष को खुद से दूर करने के कोशिश कर रही थी लेकिन वर्ष ने कनक को नहीं चुड़ा था आखिरकार कनक ने वर्ष के उपर मोमेंटिंग कर थी कनक की मोमेंटिंग करने से वर्ष कनक से दूर होते हो被 का ौता है सब महाज से ने नवर्ष के दब था रहती हुए लिग अपे बसुद मा facult un to उन और करक ने जब और चैरते को आईव में अलें दॉल पए सॉचता था लेज्य लेकिन वर्ष का इसे उसका और पूरी तर यह पने रहे हैं मिलेधा नेक्सपार्ट में चाप्ति फिप्टीज वर्ज्ट गुस्य से चलाते होईगा मिस गुल्च अकर तुम्ने दर्वाज़ा नहीं कुला तो मैं डर्वाजी वर्ष जैसे तबबाजा को ओष कहते ही कि और आध को देखे वर्ष कनक पर चेलाता उससे पभान पड़ा घी कलने लेक्ट आप समिन पर गेर ऊससे पहले वर्ष ने पर भाव ने थाम लिए वर्ष ने जब करने का च्रहा देखा तो वह परशान हों गया करने के चैने को पता नहीं क्यों मुझे पार पार शंकर आना है और फूमेंटिंग जैसा महसूस हो रहा है सुपा तक तो सब ठीक था अचानक पर तरमेट बहुत खराब हो गई बहुत अजीब सा लग रहा है जैसे मेरे अंदर रोलर कोस्टर चल रहा है वश करनक को अपने बाव में उठा कर महां से लिगर रूम में लाज जाकर करनक को बैट पर रिटा आते होई करनक के करीब बैटते होई खा क्या तुम्हें आच से पहले ऐसा कुछ नहीं हो था करनक ने किसी मासुम बच्ची की तरह अपने गड़न नामें ला दी वश्टे करनक से पूछा तुम लड़कियों को किसे बढ़ चलता है कि तुम प्रवाश का सवाल सुन करनक को अजीम बतरों से देखने लेगे वश्टे जब करनक को अपोई तरफ अजीम ड़ज़ों से देखता हुआ तो खा मुझे ऐसे क्यूं देख रही हो मैं वाश चानना चाहता हो जिए तुम नड़कों कैसे बदाझ चलता है कि तुम प्रेगनित हो I mean कुई तो Kltा के से बदा चला कि तुम प्रेगनित हो करक क्सेसे सपूचा आपने बायों नहीं पढ़ा में curriculum से खानी मैन नहीं पढ़ा में goodness प्रुचा था मैं बायों कैसे पढ़ूगा वंश काणग को देख चुश्थे में का मैदम से क्या सवाल करें और तुम मुझे क्या पूछ रही हो अब इसमें बायों और मैट्स कहां से आगे कानक नहीं वंश को देखते होगा बायों और मैट्स का एन्ट्मीट हुधी है और हम अगर प्रइन होती है तो हमारे पहलो जाते हैं तो इप चैनक जो धाथ का लान पote को देखते होईा था सद्सक्शल के पीड़ के देखते हुए राकरो किसमीबत का नाम है क्या और को ब usual खूल में पारसी कना को देखते होई का ये कौन सी साइकल होती है कना जिससे रह रहकत चकर आ रहे थी उसने अपने सर्फ पर हाथ रखते होई का आपको एजिन किस्ते बनाया और आप एक पड़ी बिस्टेसमेंट कैसे बन गए आपको बायों की छोड़ी सी नौरिश तक नहीं पता आपको में सारी इंफर्मिशन रखोंगा डी मेरे साथ जादा नहीं रहती है वो जानतर डादी के साथ रहती है रुआन जब उनके बेट में था तब वो मेरे साथ रहने वाली थी क्योंकि दादी हमें छोड़ कर चलिए यह सब छोड़ो और मुझे बताओ वो सब क्या होता है तु आप सुनेंगे तब ना मैं आपको बताओंगी क्या होता है बीच में बूलना बंद किजिए बीच हर लगकी को आता है इन महीने में तीन दिन या साथ दिन या आट दिन रहता है हमारे वाजायने से ब्लीनिंग लॉस होती है इससे जादा मैं आपको नहीं समझा सकती है निकालकर कनक से खाँ अभी तुमने क्या नाम दिया था कनक नहीं घहरी सास लेकर कहा आप सर्च करिए वोमेन पीरियंट्स आपको सारी इंफॉर्मिशन मिल जाएगी वाज करने के पास वाज करने के पास पैटी ही सर्च करने लगा उस्ते सर्च करके लगबक आदे खंटे अगर बनाते होई खीचते होई वार्षा से कहा अगर आपने एक बार भी कहा ना तो मैं आपका बाल नोश लूँगी मुझे इस वक्त बहुत गुस्ता आ रहा है मुझे भूग भी लगी है वर्ष्ट को घूटे होई कहा गुस्ता मुझे भी आ रहा है चुप होकर बैटो पहले मेरे सवाल का जवाब दो फिर खालना वर्ष ने कनक से पूछा तुमारे पीरिट कप आये थे कनक जैसे वर्ष से कहने को अपने पेट पर हाथ रखते हुए अपने मन में कहा अभी कली तो मेरे पीरिट कटम होए थे तो मैं प्लेग्नन कैसे हो सकती हो कनक को इस तरह पर हाथ रखते देख वर्ष भी कनक से पूछा मैंने तुमसे कुछ पूछा है तुमारे पीरिट कप आये थे तो कनक नहीं वर्ष को देखते हुए कहां एक हफ़ते पहले और कली मेरा पीरिट कटम होए डॉक्टर को कोई कन्फ्यूशन हुआ होगा उस नहीं प्लड टेस् होए कहां आज हम घर नहीं जाएंगे हम यहीं रहने रहेंगे अजैसी आपकी मरसी लेकिन मैं आपरे साथ नहीं रहना चाहती है वास्ते दुबारा से कनक के हाथ को पकड़ कर कर से क्वालिश में चुल लडगा तुमारे साथ था वह कौन था क्या तुमारा बाइफ्रेंड कानक वाश के हाथ को एक जटके से जटकते होई का सेल्फिश होने की एक हद होती है मैं कब से आप से घ्यार हूँ मुझे भूख लगी है लेकिन आपको सुनाए नहीं दे रहा है आपको अपने सवालों की पढ़ी है क्या आप क्या चाहते हैं मैं मर जाओं कनक ने इत्दा ही खादों को कस कर पाइट कर लिए वाश चलिए से अपने हाथ को हटाकर कनक को घूट होई का चंगली बली पर पर जोट होई अपने उपनी वाश को दिखाते होई आप नहीं है लेकिन आपकी हरकते वैसी ही है हटें मेरे दास्ते से इक तक है कि बैट से उठकर चाने लगी वस्ट गनदग के हाथ को पकड़ कर खीचने अगया, लेकिन गनदग वहां दो्ड कर रही थी, कनदग का पैट के पास रखें डोर मेंडं में फस गया, अलो सीधा वस्ट के उपर जागयी, वस्ट कनदग को पकड़ने के जक्कर में बेट पर गिर गय. कनक उसके उपर गिर गई, वो दोनों ऐसे गिर गए कि उन दोनों के होट आपस में टाज हो गए, वो दोनों ही एक दूसरे के आँखों में देखा लगे, वर्ष कनक के आँखों में खोसा गया, कनक भी वर्ष के आँखों में खोसे गई, दोनों ही बिना पल के चपका एक बेच गय वर्ष अपनी हांस्टे हाथ को कनक के सर के पीछे रख करने के Heos को पैशनेटरी Bowl करने किस करने गा कस करेंगा करन के च squeezing करें थी जले होटों控़ को अपने दादों से पशल दादों से कर कि अधियां के होटों को कस करएत कर लिया पइड़ करने से कनक खोश में और उसे जब अपनी आंखें खोली तो वर्ष को अपना सामने ने एक छड़के से वर्ष के उपर से उड़ गी और वर्ष के कालों पर एक जो ड़ा झार ठपट शर्डिया कनक का वो ठपड वर्ष को बहुत टेस लगा उसे ये आड़िया नहीं था कि कनक ऐसा रियाक्ट करेगी सो क्या करेगा वर्ष जानने के लिए बने रही है मिलता ने चैप्ट भी कनक वर्ष को घूटे होई का आपने मुझे किस कैसी क्या आप पागल होई हैं क्या वर्ष अपने गाल पर हाट रख करने को गुस्से वारा लुक देती होई का तुमने मुझे पर हाट उटाया वर्ष राए सिंगानिया पर कनक ने मुस्कुलाते होई हाँ में हाँ मैंने आपको ठपड मारा क्योंकि आप अपने हादे क्रॉस कर रहे थे और यह अपने नाम की धंगी आप किसी और करीज़ेगा जन्हें इन नामों से डर लगता है मुझे आपको यह आपके नामों से किसी से भी डर नहीं लगता समझे आप इत्ता कैकर गनक मुट कर रूम से भाध चाने को हुई तो वर्षन ने एक चड़के से कनक को उठा कर कनक की कलाई को पकट कर कनक को बेड पर लेटा कर खुद उसके उपर आकर कनक के दोन्हों हाथों को पकड कर अपने अंगली को कनक की उंग्लियों में फजाते हुई कनक, कनक के दोनों हाथों को पैड पैड पर प्रेस करते हुई खा, छोटे खर्गोश, तुम्हें मुझे तरना चाहिए, क्योंकि मैं तोम HairРЕ हुआ और तुम मेरा शिकार हो। कनक अपने हाथों को चुर्टवाने की कोशिश करते होई खा। मेरा हाथ छोड़िये। कनक किसी मचले की तरा वर्ष की बॉर्टी के नीचे टड़ा पड़ाई थे। वर्ष कनक की हाथों को और कसकर पकड़कर कनक की से खा। नहीं, मेरे चोटे खरकोश, अब मैं ये हाथ कभी नहीं शुनगा। क्योंकि तुम मेरे जिन्दे की किस सबसे कीम्ती जीज़ हो। कनक वर्ष को गूर्टे होगा। लगता है आपने कोई नशा किया है, जरूर। क्योंकि सुपह तक तो आप मुझे से खुद दूर कर रहे थे और रात होते ही आपने मुझे अपने पास रखना चाहता है। कनक के हातों को अपने हातों मिसे पकड़कर अपने दूसरे हाथ के Umu 누ны को कनक के फेड़ रख सालाते हो इक कनक की आउंको में देखते हुए का। मैं तुम्हें खुचे दूर करना जाथा दा लेकिन मैं तुम्हें खुचे दूर नहीं कर पा रहा हु Љं लगता है मेरे इस चोटे खरगोश नहीं मुझे पर शादू कर दिया इसलिए तो उससे जाने का उससे दूर शाने का मन नहीं करा कनरक अपनी आखे चोटी करवाश को देखते होगा शिकार एक बार जान में फस्टा है भाल बार नहीं आपने पहले बहुत अच्छा बना प्ल तुमारी कोई बात नहीं मानूगा क्या तुम अपने शिकारी के सर्टे नहीं मान सुनोगी कनरक ने टेंच करते होई वर्श से खांग अकल मैं आपको मना करूँगी तो क्या आप मान जाएंगे नहीं न तो ये पूछे की फॉर्मल लीटी करने के कोई सवरत नहीं मुझे नहीं पदा था मेरा जूटा घरकोष इतना समझदार हो जाएगा तुम मुझे कित्ते अच्छे से समझने लगी हो ना छोटे घरकोष कनक मूँ पनाकर वास को गोणे लगी वास ने करक से खा मेरी तेली शर्ट है तुम्हें मुझे शादी करने होगी वह भी पूरी दुनिया के सामने और मेरी दूसरी शर्ट तुम्हें कमांडों के ट्रेनिंग लेनी होगी और मेरी त्रीसरी शर्ट तुम्हें रोपोर्ट की तरह मेरी हर एक और को फॉलो करना होगा अगर मैं रात को दिन कहूँ तो तुम्हें भी मानना पड़ेगा अगर मैं तुम्हें स सर्टों में उसकी पूरी जिन्ने की मांग लीगा कनक ने वार्षा से खा आपको लगता है मैं आपकी सर्टे मानूंगी आपसे शादी करना मतब खुद को आंग में ठक्का देना होगा मैं कमांडों की ट्रेनिंग नहीं लेना चाहिए मुझे एशे टैप ना मैं आर्टी ट्र ऋपरस्पोर्टों पर सेलागते हुएह का कोई नहीं माच अगरा चूटा खरगोश्टों मेरे सारी शर्टे मांजन भाते हैं यह जोटा खरगोश्टों सब्सक्राइब को और अप्श्यन नहीं उपें nam ai तो भूल जाए ल हो आपने पाई को आपने च्रथ को और बैर भीं का फर्दा कैसे उठाना कोई आप से सिखे आप सच पे बहुत माँआ है वर्ष करना के ओपर से उठे होई कनक से का सही का चोटे घरगोश मैं बहुत मानूं धबीतों माने अब तक तुम्हें सिंदा रखें वो भी इतने प्यार से वरना कोई शिकार ही अपने शिकार को नहीं चोटा कनक पैट पैट पैटती होई वर्ष को गोड़े होई का मुझे सिंदा रखकर आप मुझे पर ऐसान नहीं करें इसलिए कि बाल पाते बाल बाल मुझे खेना बंद किसे अगर आपका सब कुछ हो गया हो तो हम कुछ खाले क्योंकि मुझे बहुत भूग लगया है वर आपके धाट तोड़ूंगे वर्ष अपनी आंके कनक को दिखाते होई खाल चोटे खरगोश शर्टे अभी से शुरू हो दिया आज से अभी से तुम मुझे पत्तमी सी से बात नहीं करोगी और जब भी तुम मुझे बात करोगी तो अपनी नस्टे नीचे करके बात करोगी समझी कनक कुछ कहती अचानक से ही उसका सर घूमना लगा अपने हाथ तो उसे सर को कसकर पकर लिया कनक को ऐसे देख वर्ष परशान हो गया था उसने कनक आज से पहले कभी ऐसे नहीं देखा था वर्ष ने कनक से का छोड़े खरगोश क्या तुमारा सर ढद हो है कनक के आखे बिर्कुल लाल हो गए थी वर्ष कनक के सर को गोल में रख हलका हलका चलाते होई का थुड़ा रिलक्स करो मैं खाना राता हूं वर्ष के इस तरह सर को चलाने से कनक को नीन आने लगी और वह लगा था वर्ष ने अपने फोन को निकाल कर किसे को कॉल लगा कर मुझे आज की कॉलिश की आज की सारी सिसी टीमें फोटीज चाहिए कैंटी से लेकर क्लांस टक की फोन के दूसरे सेंट से आपास हैं ओके बॉस फोन को रखती होई कनक के चैरी को सेला आते होई का चोटे घरगोश तुम सुबह से परकुल ठीक अचानक से तुमारे तवेट का इस थारा खराब होना प्रेंट होना के सिंटम्स यह सब इत्टफाक नहीं हो सकता जरूर तुमारे साथ कुछ कर पर हुए है अगर मेरा शक सहीं निका तो इससे तुमारे जान में जा सकते हैं और जिस हो अगर वैसा हुआ तो ऐसी खरकत तुमारे साथ कॉलिश में कौन कर सकते हैं तो क्या होगा अगर जाने के लिए बने रहे हैं मिल दाए नेक्स पार्ट में चैमटर 55 फार्म हाउस शाम से रात होगी थी कनक अभी भी सो रही थी वर्ष पैठा लापटॉप में काम करा था उसने कॉलिश के सारी सिसे टीवे फुटेट चेक कर ली थी लेकिन ऐसा कुछ नहीं मिला था जैसे वो यह साबिट कर सके कि उसका शक्र सही था रात के नौबजे कनक की जब आखे घुरी तो उसने देखा वर्ष सामने सोवे पर बैठा लापटॉप पर काम करा था कनक लेकिन मुझे इस तरह देखोगी तो मैं अनकाफर्टेबल होने रखूँगा कनक वर्ष की तरफ अपी इंदस्ट्रे को फ्रेटी होई मूँ पना कर खुच जिखा लोग इत्ती गलत रामी क्यों पालते हैं समझ में नहीं आदा वर्ष ने कनक से खा फ्रेश हो जाओ हम बह मुझे दिनर बनाने का कोई शोग नहीं है तो दिनर कौन बनाएगा इसलिए हम भाश आएंगे क्योंकि मुझे भी बहुत बहुत बढ़ी बात है और मैं कब से तुम्हारा उतने का इंतसार करता था कनक अपनी अन्राकों को रोज करते होई वार्ष से खा आप मेरा यानी व चोटे खरगोश जाओ जाकर फ्रेश हो कराओ क्योंकि कल से हमारी जिन्दगी पदलने वाल है कल तुम्हीं मेरे साथ एंकाउंटर पैन पर जा रहा है करनक जिसका चेहरा कुछ वक्त पहले नॉमल था वर्ष के बाते सुनते ही उसके चेहरे पर उदास्या गई एक पिता न वाश करने के पास आते हुए कनक से का तुम्हारे चेहरे पर उदासी नहीं प्रावड होना चाहिए क्योंकि तुम्हारी वज़ा से एक क्रिमिनल पकड़ा क्या हासारों लड़कों लड़का बच गई करोड़ों लोगों लोग बच गई कनक बिना कोई जवाब दिये हुए प्याट से उठकर वाश के साइट करते हुए वाश रूम की तरफ चलेगे करना को इग्नोर कर चाहरे देख वाश को बेहन गुस्सा आगया वाश अपने हाथों के मुटने का स्कैल बंद करते हुए खां तुमसे अगर हाट डिस्क का पासवर्ट नहीं जाना हो था तो मैं तुमारी बत्तमीजी को परदाश ने करता तो मैं अपनी जिंदेगी से अब तक दूर कर चुका हो था चोटे खरेगोश मैं जानता हूँ मैं तुमसे प्यार नहीं करता बस तुमारी तरफ अट्रेक्ट हो रहा हो और जब तुम मुझे दूर हो जाओगी तो यह अट्रेक् को मैसूस में कर पाना था करण जब वर्षों से बाहर आई तो वर्ष कनक को एक दर देखता रहें क्या करणक ने लेंट वाइट फ्रॉक पहनी होई थी और वो किसी पढ़ी की दरा लग रही थी इस वर्ग वो बहुत जादा अट्रैटिव और ब्यूटिफुल लग रही थ कनक ने वर्षा से का चलिए वर्ष अपने हाथ को क्रोस कर कड़े होते होई कनक से पूछा तुम इस तरह पार जाओगी कनक वर्ष के सवाल या नजरों से देखते होई का हां क्यों कोई खराबी है और आप कहना क्या चाहते हैं वर्ष कनक के बिलकुल करीब आकर कनक के ऊप थोड़ा जुकते होई कनक से का चोटे खर्गोष तुम कभी-खभी तब बेवकूफी भरस बार क्यों करती हो करती हो करता वर्ष को घूने बाला लोग देने लगे वर्ष कनक को देखते होई का तुम ऐसे कपड़े पैंट कर बार नहीं जा सकती हम खाना खाने जारे है लो ना ही हम यूनिक टिक्ट है तो लोग हमारे तरफ अट्रेक्ट क्यों होंगे वर्ष के गहरी सास लेते होई कनक से का आज ये बार तुम बार शौर्ट ड्रेस पैंट कर नहीं जाओगी चाहे रात हो या दिन तुम फुल ड्रेस में बार जाओगी और यह मेरा पहला ओर्डर है तुम्हें इसलिए चाहो चाहकर कपड़े चेंज करो और पुरा फुल कपड़े पैंट कर आओ वर्ष की बात तो उसी कनक को बहुत कुस्सा आ रहा था आज तक उसके पापा ने भी उसे कंट्रोल लेकिया था और आज वर्ष उसे कंट्रोल करा था कंट्रोल के साथ- को वो सहाइस्ट्रा कर सकती थी लेकिन असका कपड़ा सिर्फ उसकी पसन का होना चाहिए था उसके अब टक अपटी पसंद के ही कपड़े भी प嫌ने थी आज तक आज तक किसी नियों से कपड़ों में एडवाइस नहीं नहीं थी क्योंकि उसे हर मामले में एडवाइस उना पसंद था लेकिन कपड़ों के मामले में बिल्कुल भी नहीं कनक वाश को देखते हुए का आप शान है मैं अपने कपड़े जीर्च करω और ये आपका ओरड़र है तो आप सुने आपड़े कपड़े जीर्च क्यों करूं मेरे कपड़े पसंद है मुझे मैं इमें कंफरटी हूँ तो आपको क्या प्राब्लम हो रही है वाश कनग को गूरते होई कनग से खा तुमने कुछ देर पहले मेरे शर्ट्य ध्यांचे नहीं सुनी थी तुम्हें मेरे हर ओर्डर को फॉलू करना पड़ेगा चाहिए वो तुमारी मर्शी से हो या ना हो कनग गुसे से पैट पर पातली मानकर बैटते होई वाश से सिखा मुझे कई नहीं चाना आपके साथ अल्लाग ही सबर दस्ती है आपकी मुझे मेरे मेरे कपड़े पसंद है और मैं आपने कपड़ों का सेक्रिस्वाय नहीं कर सकती मेरे कपड़े अच्छे है शौर्ट भी नह है क्योंकि इस वक्त तुम अट्रेक्टिव के साथ साथ हौट भी देख रही हो वाश ने इट्टाए कहा था कि कनग अपने आख के बड़ी बड़ी कर वाश को देख रहे उसके अपनी पल्ट के एक बार भी नहीं चप आए उसके गाल गर्म हो गए और चेरी के तरह लाल हो अपी क्या कहा मैं होट और अट्रेक्टिव लग रही हूँ सच में मैं इतने साना अच्छी लग रही हूँ कनग को बच्चों की डरा भीव करें देख वाश कनग को देखते होई कहा आसमान में औरने के जोरत नहीं है नीचर समीन पर आजाओ और जागर कप्ड़ी चेंज क करो करनक पैट से उठकर वाश के हाथों में अपना हाथ को डाल कर वाशन सेखा क्या आप नहीं चाहतें कि लोग आपकी होने वाली वाइफ की खूप स्ट्रेक्ट कहें आप सूचे अगर मैं लोगों के सामने अजीब कपड़े पहन कर जाओंगी तो लोग सोचेंगे कि डी कनक के हाथों को अपने हाथों में से निकाल कर कलनक से खाँ छोटे घंगोर्ष मुझे पटर लगाना बन करो कनक दुपार से वहिज़ें किस झोटर पचल की तरह पकरते होई का मैं आपको पटर नहीं लग लागा रही मैं लुट पप कंक की मुझे मैं लुट सुन वाश कम को घूरते होई का तो मुझे मैं लॉट क्यों कह रही हो करकवर्ष के हादों को छोटी होई रूम से भार शादी होई का अब आप मुझे जज की तरह फैस्टा सुनात हैं तो मैं आपको क्या कहूं मैं आपको सर कहने नहीं सकती क्योंकि आप इतने इतने रिस्पेक्ट दिसाव नहीं करते हैं और मैं आपको जानू सुना भाबू भूला भूला नहीं सकती क्योंकि मैं अब आपसे प्यार नहीं करती आप मुझे पर ओर्डर मारते रहते हैं तो आपको मैं लॉट कह सकती हूं क्योंकि यह नाम आप पर फिट बैटा है वर्ष कनक के पीछे जाते होई कनक से पीछे जाकर कनक के पीछे से फ्रॉप को पकड़ कर कनक को अपी धरब खीशते होई कहां शोटे खरगोश तुम ही मेरा औरर सुनाए निया वह मैंने क्या खाए तुम से कनक वर्ष के तरह पलट कर सब ड़स्टी कार ना दिखा देऊगा मैं लॉट आप समझ क्यों नहीं रहे मुझे भूख लगी है बहुत टीजी से और इता टाइम नहीं है और इता टाइम नहीं है कि मैं अपने कपड़े चींच करूं और फिर हम दिनर करने चलें आज मैं यहीं कपड़े पहन कर जाती हूं आगे से मैं कि इसानी ओर फॉलो करूंगी ओके मैं लॉट करना की एक्टिंग दिख वर्ष हलका सा मुस्कुला दिया उसरी जब गड़ी में दिखा तो सच्वें काफी देर हो जोगी थी वह करना के हाथ को पकट खनक से का बाहर शाने के बाद तुम कोई होशारी मत करना किसी लड़के अब हम चले या फिर आपको कोई और पी ओर्डर देना है वाश अपने हाथों को बाल में फिरते होई कनक का हाथ पकरते होई रूम से बाहर चला गया मिर्दल हाउस एक लड़की चियर से बनी थी उसके मूं में रुमाल धूसा हुआ था लड़की सामने बैठे दो लोगों से कुछ पोणने की कोशिश करे थी सामने सोफे पर कोई और नी बलकि माली नी मिर्दल और अनेरोद पहले थी चेहर से बनी लड़की और माली नी दोनों के चेहरे बिलकुल सेम थी सोफे बल बैठे माली नी ने अपने चेहरे को निकाल कर सोफे पर फिकते होई का सोरी माली नी मिद्दल लेकिन मुझे अपने मकसद को पूरा करने के ले तुमारे चैरी का साना लेना पड़ा ये लड़की कोई और नए बल की सौधी थे और अने रोद अपने चैरी पर से मास्क को उठान ते हुए का मैं भी इस चैरी को लगा हुए काफी ठाग्या हूँ इट तक है कर उसने भी आपने चैरी को सोफी पर फिकते हुए खाँ मिस माली नी तुम बहुती काम के चीज़ हो तुमारा चैरा और तुमारी भाई का चैरा हमारे लिए बहुत काम का है मुझे पता नहीं था कि हम मेरी ऑफिस में काम करने वारे लड़की मेरे इतने काम आएगी चीर से भनी कुछ बोले के कोशिश कर रही थी सुआदी मालीनी के पास अगर उसके मुँ में तुमारा को निकाल कर गा सुरी पीम लेकिन तुम्हें मरना होगा तुम सिंदा रही तो हमारे लिए कड़ा बन सकती हो आखिर हमने तुमारी चका पानी के लिए खिती मैनत किया है उसी इस तरह परपाद तू नहीं कर देंगे हमारे काम की नहीं होने देंगे मालीनी उन दोनों के सामने गेले आते हुए तुम कि कि यहाए प्लीज प्लीज मुझे चाने दू Carlos का अगर तुम दोरों ने हमें मार दिया तो या रखना तुम दोरों भी बहुत चल्दी मारे जाओगे तुम लोगों की लालस तुम लोगों को खतम कर देगे तुम लोग पैसों की भूके हो हर्शर अपने कान में उगली डाल कर हिला आती हुई का किते ना बखवास कर दियो आफिस में तो बखबख और यहां पर भी अब समझ में आया तुम प्रोफेसर कैसे बनी क्योंकि तुम बोलती बहुत जादा हो और मुझे पैसा नहीं चाहिए मुझे मेरी जानों चाहिए मुझे मेरी कनक चाहिए और मैं उसे पाने के लिए कुछ भी करूँगा अकर मुझ उस तक पहुशने के लिए गड़ोरो जान लेनी पड़े तो मैं वो भी करूगा लेकिन मैं उसी अब अपना बना कर ही रहूँगा पहले सोचा था मर्जी से बनाओंगा अपना लेकिन वो मानी नहीं अब मैं उसे जबर दस्ति अपना बनाओंगा इता क्या कर वो शड़ाने तहरी के से मुस्कुना आने लगा स्वादी हर्षद को देखते हुए खा तुम पूरे के पूरे पांगल हो गयो आखिर उसमें ऐसा क्या है जो तुम उसके पीछे भाग देओ दुनिया में हजारों लड़के हैं और तुम उन्हें हासल कर सकते हो उन में उनसे प्यार कर जा पांगल लड़की के पीछे भागना बंद करो उसके पीछे भागते होगे तो मौत के सबाग कुछ हाथ नहीं लगेगा सौधी ने इत्ता ही कहा था कि हर्षद स्वादी के गले को कसकर पकड़कर उसका गला दबाना लगा स्वादी का दम घुटने लगा सूँ क्या होगा जानने के लिए बने रही है मिलते है नेक्स पार्ट में शाप्ट फिफ्टी सावन रेस्टोरेंट कनक और वाष ने डिनर कर लिया था कनक ने वाष न सिखा मुझे आश्क्रीम खानी है वाष जो अपने फोन पर सिक्यॉरिटी गार्ट को अलर्ट रहने का ओर्डर दे रहा कनक वाष को खा जाने वारी नजरों से घोड़ते हुए अपने मन में खा आकिर मैंने इस चतान से जहां देखकर प्यार किया था ये तो हर बात पर टॉंट पार्ट है वाष कनक के चेरे को बहुत ध्यान से देखते हुए खा शोटे करगोश अगर मन में गाली देना हो गया करक ने मूँ बनाते होई है मैं वाष कॉम चाहना चाहती हूं क्या मैं चाह सकती हूं वाष ने कहना को भीयत घुण सहागर काई और उससे चलाते होई है आपका सच में दिमाग खराब हो गया है आप पूरे के पूरे पांगल हो चुक ए हैं आप मेरे साथ गये गल्वाष पेटे कपल उन्हें देखने लगे वाश करनक को देखते हुए डाल पीशते हुए खा चोटे करगोश क्या करी हो तो करनक ने सब की तरब देखते हुए खा मैंने कुछ गलत नहीं किया है हद तो हो गई है आप करना क्या चाहता है आप मुझे आज पता ही दीजे मुझे इस क्या करी गया मैं ठंक गई हूँ सच में बताओ मैं तो आपके साथ नहीं रहना चाहती आपके साथ रहते हूं तो ऐसे लगते है जैसे जील में हूँ और आज सुमा से तो आपने परशान कर यह रखा है आपका यह चेरा देखकर तो दिल करता है इस चेरी का नक्सा भीकाड हाई कनक वहाट दो कॉंसिटेंस कनक ने जब पीछे मुड़कर देखा तो पीछे अभी मन्यूम बिना कुछ पूछे खीच कर कनक के सांग में पैटते होई था हेलो प्रॉफेसर मुझे लगा था कि एक प्रॉफेसर को अपने इस्टूडेंट के साथ अफैर होगा कनक अप कनक को देखते होई का यहाँ बैठा कोई पी इनसान बेवकूफ नहीं है सबको लगता है कि तुम दूरो कपल हो क्या मैं किसी से पूछ कर पता हूँ कनक ने गहरी सास लेते होई का हम कपल नहीं है मिस्टर सिंगानिया जो पॉफेसर है उनके घर में रहती हूँ उनकी सिस् अगर सबको पता चलिया ना कि मैं मिस्टर सिंगानिया के साथ आई हूँ तो पता नहीं क्या होगा मैं चाहती हूँ जो लोग भूल चुके हैं उन्हें फिर से कुछ यहान ना है अभी मन्यूम वश को देखते होई खा हेलो एजेंट नाइस टू मीट यू अभी मन्यूम के मैं मांची सिंग नाठोर का बीना अभी मन्यूम सिंग नाठोर हूँ जो विक्रम चौहान का एक्स वाइफ है उन दोनों की बाते सुन कनक ने टेबल से उठते होई खा मुझे लगता है आप लोग का ये पस्टल मेर्टर है तो आप लोग आपस पे बात करें मेरी हां किसी क सब्सक्राइब है तमाटर कनक अभी मन्यूम को घूर्टी होईगा वाट टमाटर तुम पागल लग रहे हो तुम मुझे जदन जानती किता हो जो मेरा नाम लग रहे हो अभी मन्यूम एक चटके से कनक को अपनी तरफ कर कनक सिखा जब तुम गुसे में रहती हो ना तो टमा ना ठमाटर रख दिया और किसी को जानने के लिए एक पल भी काफी होता है और हमने तो कुछ घंटे ही साथ बिताया है वर्श कुसे से कनक के पाश आकर कनक के शूरर को पकड़ कर उसे उठा कर अपने पीछे करते होई अभी मन्यूपर देखते होईगा तुम जो कोई भी ह से मतलब नहीं है में छोटे करकोश से दू रहा हूँ अभी मन्यूप अगर से वर्श के सामने खड़े होते होई का घंट हुए सी चोटे करकोश क्या बात है तो आदर तुम्हारे तो गई नाम है कर रखते हुए आप इस अपर सर पर हाथ रखती होई यह कहां फस गई मैं वर्ष आपी मन्यूम के तरफ उंगले पॉर्ण करते हुए खा मेरे चोटे खरकोष्ट से दो रहा हूँ उसके करीब आए तो तुमारी बोड़ी दोनिया से कायब हो जाएगी अपी मन्यूम वर्ष के सामने खड़े होते हुए वर्ष को चेड़ाने वाई रहसे में खा सोरी प्रोफेसर और एजिएंट आप ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि एक एजिएंट कुर्णा वाला काम नहीं कर सकते लेकिन मैं कर सकता हूँ इसलिए आप मेरी बात ध्यान से सुनो मेरी टमाटर को जरा भी दर्ट नहीं होना चाहिए वर्णा मैं उसे तुम्हारी पाओं में से चुड़ा लूँगा और अभी मन्यू सिंगनाठा और खोकली धंकी नहीं देता मैं जो करता हूँ वो पूरा करके दिखा दा हूँ इत्ता क्याकर अभी मन्यू अपने आखे को घुमाते हुए वहाँ से चला गया वर्णाठा जब पीछे मुड़कर देखा तो कनक को वहाँ ना देख क्योंकि कनक उसके पीछे नहीं थी वर्णाठा को रेस्टोरेंट के रेस्टरूम में लेकर फॉर्षूम डग चेक कर लिया लेकिन कनक उसे कई नहीं मिले अब वो बहुत जादा परशान हो गया था उसी अजीब सी पेश्यानी होने लगी थी उसके हाथ पीट नॉमल हाथ पीट से बहुत जाला तेस्ट जो तेस हो चुकी थी वो अपने दिल पर हाथ रखे हुए अपने मन में कहा कहा हूँ छोटे खरगुश वर्ष कनक को ढूणता हो दा हाँ लेकिन कनक उसे कई नहीं मिली वर्ष रेस्टोरेंट से बाद आकर सड़कों पर भी देखा लेकिन कनक उसे कहीं नहीं मिली आकर कहा गई है कनक क्या होगा आगे जानने के लिए पने रही है मिलते है नेक्स पार्ट पर चाप्टर 58 वो सिर्फ मेरी है अभी मन्यूम संसान रोड पर चलती हुए इशारा था उसे लग रहा था जैसे कोई उसका पीशा कर रहा है अभी मन्यूम चल्दे चलते हैं जटके से पीशे की तरफ पलट कर देखा और जैसे किक मारा उसके पैर हवा में क्योंकि उसके सामने कोई और नहीं मल्की कनक खड़ी थी कनक ने डर से अपने आखे पर अपने हाथ रख ले थे अभी मन्यूम अपने पैर को नीचे करते हुए कनक के शोडर को पकड़ कर का पागर हुए अभी लग शारी तो तुम्हें तुम मेरा पीछा क्यों कर रही हो क ौन करने किसी चोटे बच्ची की तरह का क्योंकि मैं तुम्हारी मॉम से मिलना चाहती थी नगया क्योंकि मैं पीछा करने के क्या सुडर्त थी अगर मेरी जगा और तुम्हें किर्णाप कर ले था तो उस वक्त मुझे कुछ समझ पर नहीं आया तो मुझे यही सही लगा तो मैंने यहीं क्या पर तुम मुझे पर चलाना बन करो अभी मन्यूम ने एक जटके से कनक को गले लगा लिया और कनक क्रिस्टैस्यों की तरह खड़े रही उसे अभी मन्यूम के इस एक्षन के पिरको भी उमी नहीं थी अभी मन्यूम ने कनक को कसकर गले लगाते हुए खा तुमने तो मेरे जान निकाल दी थी पागल लगी आगे से ऐसी कलती मत करना तुम नहीं चाहती तुम मेरे लिए खिटे इंपॉर्डेंट हो कनक आप ये द्लवनों हाथों को अभी मन्यूम के कमर पर रखकर अभी मन्यूम को खुचे दूर करते हुए खा दूर हा तो मुझे मैंने तुमारी मॉम से मिलने के लिए क्या खा तुम तो उसका एडवांट हो कनक में अपने गर्दन नामहें ला विमानमोंने कह सकंग क्या तुम ने उसको बताया नहीं कि तुम यह पौगल हो तुम मैं तुमें तूंदे तुम्हें उसे बता कर अना चाहिए था नागल अभी मन्यूम को घूरते हो एंगा सब्पाटन हो अगर मैं उन्हें बता दी तुम्हें लगता है तुम्हें पता है छे महने से मैं तुम्हारी मौम को ढून रही थी लेकिन मुझे मने आखरा नाम सुना तुम्हें कु यार नहीं याण रहु और मैं पिणा पठाए तुम्हारी पीशे आ गे दुन्हों इस पाठोर से अंचाने की दूर खड़ी कान में बैठा इंसान उन्हीं अपने जल्दी आखों से घूर आथा ये कोई और नहीं पल की वर्ष था वर्ष तब यहां आए था जब अभी मन्यूम ने कनक को करे लगाए था अभी मन्यूम कनक के चेरे पर हाथ रखते होगा पहले तुम वापस उसके पास ज चान को खते में नहीं डाल सकता तुम समझ रही हो ना टमाटर कनक ने अपने गर्डन हामेल आदी अभी मन्यूम कनक को वहां से लेकर जादा तभी उनके सामने पूरी फुल की तभी एक कार फुल स्पीन में उनके सामने अगर खड़ी हो गे और बस उनके कुछ इंच की और कनक उसके पीछे थी उस कार के हैडलाइट उन दोनों पर जल रही थी उस कार का डूर ओपन कर वर्ष पा रहाया वर्ष ने बाहर आकर देखा अभी मन्यूम ने कनक के चैरे को अपने सीने से चुपाया हुआ था उसी इस बात से इतना गुसा आ रहा था कि वह पागलों तुम से अलग करते हुए का मैं तुम्हें पागलों की तरह धोना था और तुम यहां इश्क लड़ा रही हो तुम चानती हो इसे तुम्हें मिले 24 गंटे भी नहीं हुए और तुम इसकी बाहों में हो लगता है तुम सच में एक एक सौट कल भी बन गई हो वस्टे इटाई कगा दहें कि अभी मान्यम में एक 100 डाल का बार्श वर्ष प्रे मारते होई एक अपने समां है तुम क्छा खारी हो उस पीं कहते हुए था वर्ष ने भी एक सूर डाल का पंच अभी मन्यूम को मारते हुए का तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई उसे चूने की वो सिर्फ मेरिया ये बात कान खुल कर सुननों तुम दोनों को आपस में लड़ते देख कनक ने चलाते हुए का स्टॉप लेकिन फिर भी तोनों नहीं कनक ने पास पे पड़े एक पत्र को उठाकर कार के फ्रंट मेर पर फिक दिया जैसे कार का फ्रंट मेर टोटकर बिखाड़िया और वो दोनों भी रुक हैं कनक अभी मन्यूम के सामने आकर खड़ी होगी और वर्ष को देखते हुए का बस करिए आप उसे क्यों मार रहे हैं उसने सिर्फ मुझे गले लगाया था वो भी पचाने के लिए आपको लो उसे ठांक यू कहना चाहिए वर्ष अभी मन्यूम को घूट होई का ठांक यू माइफूट अभी मन्यूम अपने होड़ों के कोने से निकल रहे खून को साफ करते हुए इसमाल कर रहा था अभी मन् अभी मन्यूम को घूटे होई महाचे चलने कर लिए वर्ष एक हाथ से फुल स्पीन में कार को ट्राइब करा था और दूसरे हाथ से कनन के हाथों को पकर रहा हुआ था करनक अपने हाथों को शर्वाने के कोशिश करते हो एक वर्ष से खा मुझे धर्ड हो रहे है छोड़ि में कैती रहोगी मैंने कहा था ना चोटे करकोश किसी अंचान आनमी से बात मत करना और किसी अंचान आनमी के आस-पास भी मत अजाना लेकिन तुमने एक भी बात नहीं मानी तुम्ही उसके सजा जरूर मिलेगी सजा पाने के लिए तयार हैना वर्ष पूरी फुल स्पीन मे कार ड्राइब करा था कनक नहीं वर्ष से खा स्पीट कर लीजिए हमारा एक्सिटेंट हो सकता है वर्ष स्पीट को और पढ़ाती हुए खा आई टोंट कैर छुप हो जाओ छोटे खरगोश क्योंकि थमारी वज़ा से मुझे और पर जादा गुस्सार है सिंगार्या मैंशन ल हाथों में दो कप लिए हुए लूसा के पास आकर का हाई फाइटर क्या तुम कॉफी प्योंगी लूसा को कॉफी पीने का बहुत मन था लेकिन मों मानिक क्या हाथों से कॉफी डई लेता चारी थी फिर उस्ते कुछ सोचते हुए खा अब जब सामने लेकर खरे हो तो लड़के में ऐसी क्या प्रॉब्लम है लूसा कॉफी को टेपल से उठाते होईगा मुझे लड़कों से नहीं पलकी चिपको और छेषोड़े लड़कों से प्रॉब्लम है मुझे डीसेंट लड़के पासए और अब ऐसे लड़के दोहां में नहीं है तो अब क्या करेगा क्या होगा आगे जानने के लिए बने रही है मिलते है नेक्स पाट में चैप्तर 59 सिंखान या मैलशन लूसा की बाते सुन मानिक ने लूसा से पूछा तुम किसी से प्याठ कर दी थी मानिक ने इत्ता ही का था कि लूसा कॉफी के कब को कस कर पकरत होए का क्यों मैं किसी से लूसा को देखते होए खा मैंने बहुत ची लड़कियों को देखा है फ्लर्ट भी किया है लेकिन तुम जैसी नहीं देखी तुम तो किसे लड़किया की तरफ देखती तक नहीं हो क्या तो हमेशा सिंगल जाओगी लूसा ने मानिक से खा तुम में किस ने कहा कि मैं अपी तुम आहें देखकर ऐसा लगता ह rebel है कि तुमने मोज़बत को गहराई सिया है मोज़बत पर याकेन नहीं करता क्योंकि मुझे नगता है कि दुनिया में महवबत ही है लोगों का एक दूसे की तरफ एक्ठर्ट होना ही लोग और उसे महबत का नाम दे दे हैं, महुबत क्या होती है, ये कोई ने जान्दा, लूसर काफी पीते हुए किसी के बारे में सोचते हुए घा, महबत वो चीज है, जो हर साल में आपको इस तरत दे, आप कितने भी अकेले हो लेकिन आपको इस पात का एशास करा हैं कि वो आपके के साथ खड़ा है मौत आपके सामने खड़ी हुआ लेकिð आपको मौचे ड़ने लगा और आहसास होगी वह अभी आ ByeWhat Shonda आपके साथ ना होती हुए भी वहर पल वह आ पके साथ हूह के मुश्कोराइट की वज़ा हो आपके जीने की वज़ा आपके साथ से लेने की वज़ा वो हूँ मैं इसी को महबत मांदी हूँ मांदी हूँ महबत की अलग-अलग इत्ती की खुद के लिए चीना भी मुश्किल है इत्ता खेकर लूसा महाँ से चली गई मान इक लूसा को चाहत होई खा मान गया आपने आपने सच में ऐसी लड़की से प्यार किया है जो आज भी आपसे प्यार कि अपने दिल में जिन्दा रखिया है I miss you bro मुझे लगा था आ लेकिन आपके तो सच में ऐसी लड़की से प्यार किया है जो आज भी आपको अपने साथ महसूस करती है I hope मैं उसको आपके मौपत से आजाद कर सको इत्ता खेकर मान इक भाज़े चला गया वर्श ने कनक को लाकर एक रूम में बंद कर दिया और वो भी गुस्से में अपन उसे उधरते देख वो हैरान हो गया करते वाइट कलर की फ्रॉक पहनी हुए थी उसके आखों में आज हो थे उसे देखकर ऐसा लग ना था जैसे वह बहुत रोई है वह सीधियों से उधर कर वाश के पूरी धरास से नसर अंदास करते हुए का चले वाश कनक को देखते हु आई तो उसके हाथों में बड़ी सी ठाल थी उस ठाल में मंगल सुत्र सिंदूर और लाल करण के साड़ी थी वश ठाल को कनक को देते हुए खाँ जो जाकर कप्रें चेंज कर गया हो मैं अपने डुश्मन की बीटी को अपने बाप की मौत पर खुश होते हुए देखना चा मुझे ऐसे देखना कैसा देखना थैया है चोटे कर कोश मैं शामार्शाय सिनगां नहीं हुँ मैं पर्ला नहीं हो मैंने कुछ वक्तance प्यार से बात कर ली थी तो तुम अभी होली भूल गई ती इसले मैंने फैसला कि गैए कि तूम से प्यार से बात नहीं की चाहेगी तो क्योंकि तूम किसी के प्यार को डशाफ नहीं करती। میں तुमसे प्यार से बात नहीं कर सकता। जाओ और जाकर कपने चेंट करो। करखते वास को देखते होई एक। अगर मैं नाग करूँ तो वास कंग के शूलडर को पकड़कर गनक को कहा गनक को जड़के से अपने कड़ीब कर गनक से開ई को तुम्हारे पास नाग का ओपशन नहीं है छोड़े गर गोश अगर पूरे अगर क्योंकि अगर तुम्हारे आपके बाएस भाईफ से आफ़ी पार भी नहीं मिल पाएगा हमारे पास इता टाइम नहीं है बखवास करने के लिए चलो मेरे साथ इत्ता कहकर वर्ष कनक के हाथों को पकड़ते हुए अपके साथ होहां से लेकर चला गया वर्ष कनक को रूम में लाकर कनक को ढख्का देती हुए साथी को इसके मुझारते हो का कि तुम्हेरे पास पंदा मिनट है जो और तैयार हो कर आओ उतक हैकर वहां से चला पंदा मिनट पाद कदक लाल साडी पहने हुए बाहर है उसके बाल खुले हुए थे लाल साडी में वह बहुत खूपसरत और मासूम लग रही थी कनक वर्ष के सामने खड़ी हो गई थी वर्ष कनक को देखते हुए का अभी भी तुम पूरी तरह से त्यार नहीं हुए हो अगर लग रही थी माधे पर सिंदूर कले में मंगा सुत्र उसके आखों में आंसों गे उसके अपने शादी के लिए बहुत सारी सपने रहे थी लेकिन उसे नहीं पता था कि उसका यह सारा सप्टा सिर्फ सप्टा ही रह जाएगा वश करें कि हाथों को पकड़े होए वहा इस्टेटियम के पीशों पीश मिस्टर देंच खर छे थे इन के हातों में हट कर दिया थी इन छी मेह नोола में बहुत ही देचर पाज़ना निए पर बड़ी बड़ी टीवी लगी थी जिसमें मिस्टर देंच खर लाइफ देक्रेड है था इस लाह द ही हमाओ का लोग बहुत ज़्यादा है उन सभी को लगा नहीं था कि एक क्रिमेरल को एंड काउंटर यू पब्लिक के पीशों पीश क्या जाएगा मिस्टर धराश कोल की आँखों आके किसी को ढून रही थी तब ऐसा लग रहा था जैसे वह आखरे बार किसी को देखना चाहरे थे तभी कि उस एस्टेडिया में ब्लैक औरी कार आकर रोगी उस कार में से माजी और अभी मन्यूम भार आए और एक ब्लैक ब्लैक कार आकर रोगी उस पेसे विक्रम चोहान बाहर निखे सबी लोग यहाँ पर आ गए थे इंटजार था तो सिर्फ वार्श का थबी एक वाइट कार रॉयल कार आई उस वाइट रॉयल कार में से वाश प्लैक कलर की फॉर्म में सूट पहने बाहर आया पीछे से यह श्लूसा मानिक तीनों बाहर है और उन्होंने एक कार की तिक्की में से विलचेर निकाली और अंकित को उस शियर पर बिठा रिया मिस्टर गोर्ण ने जब अपने बेटे को देखा तो उनके आँखों में आसो आ गए उस वाइक पिकाल के पैसेंजर सीट का डूर ओपन हुआ ओपन कर कनक लाल चाड़ी पहने बाहर है कनक को इस तरह देख भावाजू धर कोई हैरान हो गया और सबसे ज़्यादा हैरान हुआ अपर हमानियों करकी म किसी शादी में आई है कनक के पल के चुकी हुई थी वह आज इतनी मजबूर थी कि वह कुछ नहीं कर पाई आज उसी ऐसा सो रादा की मजबूरी और बीबसी क्या हो थी है आज उसने अपने भाई को अपे डार से मिलवाने की बहुत बढ़ी कीमत चुका रही थी धना जी बेटी को देखे तो उनकी आखों में आसू कहने लगे उनकी चोटी सी बेटी उनके यह की गुना की सजा कार रही थी अंकित कनक को देख बहुत हैं था वह अपने वील चेयर को कार के पास लिए चाकर करें पोचा ती आप इस तरह त्यार क्यों है क्यों आपको सराशा भी तरने हो रहा कनख अपरी बाई के पास गढ़नों पर पैठते हुए अपरी हाथ को अंकित की जयरे पर रख गा तुम डाट से मिलना चाहते हैं तो चलो डाट से मिल दा है कनख खड़ी हुई और जैसे अंकित को लेकर जाती वाष्ट एकलना की कलाई को पकरती हुई का दूसा अंकित मिस्टर गोल के पास ली कर जाओ, मेरी वाइक, मेरी दुश्मन की खरीम नहीं शाय की, कनक अपना हाथ वार्ष इसे चड़वाने के कोशिश कर दोएगा, प्लीज वार्ष वार्ष ने अपने गड़न नामे इला दे, कनक ने अपने आंके का स्काइब बन कर ली, क्या अंके कनक को कलेट समसेगा, क्या होगा आगि जानने के लिए,